नमस्कार, eye flu यानी conjunctivitis आजकल सभी में फैलता चला जा रहा है। Eye flu एक संक्रामक रोग है जिसकी वजह से आपकी आंखों में सूजन, लालिमा, निरंतर पानी का बहना, खुजली होना जैसी समस्याएं होती है। ऐसे में क्या करें, आधा चम्मच Triphala churna को लेकर के आप रात भर पानी में भिगो करके रखिए और उस पानी से सुबह अपनी आंखों को धो लीजिए। बच्चों में अगर ये समस्या हो तो उसी त्रिफला जल से एक या दो बूंद उनकी आंखों में डालिए, जिससे उनकी आंखों को राहत मिलेगी। दूसरा उपाय, गुलाब जल। गुलाब जल को आप रुई में भिगो करके अपनी पलकों के ऊपर में रख सकते हैं, जिससे आपकी आंखों का इरिटेशन ख़त्म होगा, आपकी आंखों को ठंडक मिलेगी। तीसरा उपाय, आप एलोवेरा जेल को अपनी पलकों के ऊपर में लगा सकते हैं, आंखों के आसपास लगा सकते हैं, जिससे आपकी आंखों को ठंडक मिलेगी, इरिटेशन कम होगी और आंखों से निरंतर बहता पानी कम होगा। ऐसी जानकारी के लिए जुड़े रहें। धन्यवाद।